हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. आज के वीडियो का टॉपिक है how to remove all type of viruses, all type of malware from your system. Windows के ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर माइक्रोसॉफ्ट का एक प्री लोडेड Antivirus आता है जो कि बहुत ही पावरफुल है। उसका यूज़ करके आप किसी भी वायरस को अपने सिस्टम से रिमूव कर सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप उस Antivirus को ओपन कर सकते हो। विंडोज़ आइकन पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आप लिखो Antivirus. टॉप पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा विंडोज़ सिक्योरिटी, इस पर आपने क्लिक करना है और ये वो Antivirus है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन। इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि जैसे अगर मैं स्कैन ऑप्शन पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे चार तरह के स्कैन है, क्विक, फुल, कस्टम और माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर ऑफलाइन स्कैन। तो जो मेन है आपको फुल स्कैन हमेशा करना चाहिए अपने PC को, या फिर वायरस ज़्यादा है ना, अगर वो फुल स्कैन में भी डिलीट नहीं हो रहे तो आप माइक्रोसॉफ्ट का जो विंडोज़ डिफेंडर है जो कि ऑफलाइन स्कैन करता है, इसका यूज़ कर सकते हो। ये भी बहुत पावरफुल होता है। और अगर आपको किसी भी ड्राइव को स्कैन करना है या फिर अपने किसी पेन ड्राइव को स्कैन करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मेरे ये दो पार्टीशन बने, अगर मुझे इन पार्टीशन को स्कैन करना है तो इस पर राइट क्लिक करके यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा स्कैन विथ माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर। या फिर आपने कोई पेन ड्राइव कनेक्ट करी है अपने सिस्टम में, लेट सपोज मैं एक पेन ड्राइव को कनेक्ट करता हूँ अपने Laptop के अंदर। अब देखिए ये वो पेन ड्राइव है जो मैंने अपने Laptop में कनेक्ट करी है अभी आपके सामने। अगर मुझे इस पेन ड्राइव को स्कैन करना है तो इस पर राइट क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा स्कैन विथ माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये पेन ड्राइव को स्कैन करना स्टार्ट कर देगा इस तरह से। इसको मैं कट करता हूँ अभी और पेन ड्राइव को मैं निकाल लेता हूँ बाहर। तो इस तरह आप किसी भी पेन ड्राइव को या फिर एसडी कार्ड को स्कैन कर सकते हो अपने Laptop में कनेक्ट करने के बाद। अब हम बात करते हैं कि कैसे आप अपने सिस्टम से वायरस को रिमूव करोगे। तो आपने वही करना है, आपने विंडोज़ आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे लिखना है Antivirus, विंडोज़ सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। यहाँ पे आपको वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप क्लिक करोगे स्कैन ऑप्शन पे, तो यहाँ पे जो दो स्कैन आपने रन करने, एक तो फुल स्कैन ताकि आपके पूरे सिस्टम को स्कैन कर लेगा, हर पार्टीशन को स्कैन कर देगा। दूसरा आप ये माइक्रोसॉफ्ट का जो माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर ऑफलाइन स्कैन है इसका भी यूज़ कर सकते हो। ये क्या करेगा, आपके सिस्टम को रीस्टार्ट करके ऑफलाइन मोड पे आपके सिस्टम को स्कैन करेगा। ये तो हो गया कैसे आप वायरस को स्कैन कर सकते हो। दूसरा है, अगर आपके सिस्टम में कोई मिलिशियस सॉफ्टवेयर है उनको भी आप रिमूव कर सकते हो। तो उसके लिए माइक्रोसॉफ्ट के लिए माइक्रोसॉफ्ट सिस्टम के अंदर आपने पहले रन कमांड को ओपन करना है। तो रन कमांड को ओपन करने के लिए आप विंडो की और आर को एक साथ प्रेस करो तो रन कमांड ओपन हो जाता है। नहीं तो आप विंडोज़ आइकन पे राइट क्लिक करो और यहाँ पे आपको रन का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपने लिखना है M R T, M R T लिख के एंटर प्रेस करेंगे। अब आपने पाँच से दस सेकेंड का वेट करना है।
इस तरह का विंडो खुल के आएगा आपके सामने। Microsoft Windows malicious software removal tool ये माइक्रोसॉफ्ट का preloaded malicious software removal tool आता है विंडोज़ सिस्टम के अंदर। आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है फुल स्कैन पे क्लिक करके आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे ना तो ये क्या करेगा, आपके पूरे सिस्टम को स्कैन करेगा और जो भी मिलिशियस सॉफ्टवेयर होंगे उन सबको रिमूव कर देगा ये। तो ये दो मेथड है जिनको आप अप्लाई करके अपने सिस्टम से किसी भी वायरस को रिमूव कर सकते हो।